नमस्कार दोस्तों यादो प्लमबर यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज दिखाएंगे आपको यह अपना इसमें देखिए एक फूट जगा है एक फूट जगा है अंदर अभी इसमें अपने को काम करना है और पाइपलाइन चारिंची का पीवीसी पाइपलाइन है यह स्ट डबलो वार अभी उसको जॉइंट करना है अंदर जगा नहीं है फिर भी अपने को पाइप का जोईट करना है और इसके अंदर कैसे जाएंगे अभी दिखे सरीर इदर उदर नहीं हो पाएगा लेकिन जाएंगे अंदर और कैसे जोड़ेंगे पूरा डीटेल के सा आपको बताएंगे आप यह ऐसा काम कर सकते हैं मात्र एक फूट अंदर जगा है अंदर अपना संडास का पाइप उपर काम चल ला है प्लास्तर का बान काम प्लास्तर का उसके वैसे चार इंची पीबिसी पाइप अपना टूट गया है तो जो भी गंदा है वो नीचे गिर र लाएं उसमें से गंदकीन नीचे जा रहा है अभी पानी इसमब बन कर दिये हैंं है अभी अपने को काम करना है अंदर अधर कि यह अपना रसरी के सार अपने को अंदर जाएंग'गे तरति अगे अपना बूंडा में वाने आढ़र यह पाइप है यह अपना जोइंट करने का है कैसे जॉइंट करेंगे क्या कर लगेगा इसमें आप यह आसानी से कर सकते हैं इसको यह काम को अब यह अपने पीवीसी पाइप है चारी इंची का अब अब इस लिए कंपनी का बाजू में है यह पूरा कंपनी है कि ऊपर कंटेक्स अलाइन का काम चल ला है दो मंजिल नीचे है दो मंजिल उपर का काम हो रहा है चार मंजिल का अब इसके नीचे अपने को जाना है देखिए एक तरफ कैसी जोड़ेंगे आप जोड़ सकते हैं एक पाइब को अभी जितना ये पाइब है न उतना उसमें अंदर से आपको काट के निकालना पड़ेगा अतना काट के फिर अपने को लगाना पड़ेगा देखे एह अपना पीबी सी पाइप है पी बीसी पाइब के लिए एक कि दर लगेगा और एक होड सोकिट हो इस दुनों ही और ये सोकट कैसा है ये सोकिट यहां तक जाएगा तो यह साक्ट को पुस्ट करेंगे तो यहां तक जाएगा और कभी भी काम करें तो पहले मेजरमेंट लेके ही काम करें यह तो क्या होगा अप अंदर गहें time छोटा होगा भड़ा होगा फिर लपड़ा होता है जितना यह अपना पाइप है अगर आपको अंदर एक फूट लगता है तो एक फूट कटिंग कर ले अगर अंदर ज्यादा लगता है आपको ज्यादा कटिंग कर ले अभी अपने को अंदर चार फूट पाइप लगता है यह चार फूट अपना पाइप है परफेक्ट अब अपना कटिंग कर दिये हैं अब जो भी कमाल है ये सोकित में कमाल है यह अपना पारस कंपनी का है चारिंची का सोकित अब देखें यह सॉक्रिट में क्या है यह स्वर सॉक्रिट है यह अपना यह स्वर सॉक्रिट है इसमें क्या होता है इसमें एक बीच में लाइनिंग रहता है यह अपना बीच में लाइनिंग रहता है यह लाइनिंग को आप एक्स अमलेट से निकाल के एक्सारेट्स गिशंच के अंदर का लाजी निकाल देना आपको एक्दम फिरी हो जाएगा वे पुरा घस के अंदर का लाजी निकाल देगे और वे अपना पेविशी जो सॉकिट था maple कर देंगे एकतरव और इसको एक्दम फिरी कर देंगे है थो सबीक है कि दिखाते है आपको किसे करना है आपको यानिक Kellya हर कंपनी का आता है एस हाध्स का consistent को बीत में बीच में जो लाइनिंग होता है न अब एक इंचिक आ क्राइनिंग जो आ अब यह अंदर अपना पुरा निकाल दिये हैं पुरा एक्साब्रेट से घिस घिस के अब यहां से आप डालेंगे देखिए यहां से आप डालेंगे तो आराम से यह पाइप आगे तरब चला जाएगा आगे तरब चला जाएगा तो आपका पाइप अगर जीरो जीरो आप काटे हैं तो अराम से आगे वाला पाइप उसके फेस में आ जाएगा आई अपना socket माप के यहां से आप माप लेंगे पर एक्समलेट से मार्किंग कर लेंगे आधा इधर जाना चाहिए और आधा उधर जाना चाहिए आधा इधर और आधा उधर तो अपना पूरा joint perfect बैठेगा कोई दिक्कत नहीं होगा इसमें solution अच्छा से लगाना चाहिए solution ज़्यादा लगाएंगे तो दिक्कत नहीं रहेगा अब इतना आपना आगे ले लिए socket अब पीछे अपना PVC socket डालके आप जोड़ सकते हैं अभी अंदर जाते हैं अभी जोड़ के आते हैं आपको दिखाते हैं अब ये रसी के सारे अंदर जाएंगे मात्र एक फूट जगा है अंदर सरीर घुमाने का जगा नहीं है फिर भी काम करने तो जाना ही पड़ेगा अब ये अंदर जा रहे हैं अभी क्या होता है एक बाद socket इदर लगा लेते हैं ये तो अंदर जाने के बाद पू飲ड के काम करेंगे कि socket लगाएंगे एक ये शुकीट पीवीची जो socket है और उसको अपना इदर fix कर लेंगे आए अब ये वाला socket है ये ये अपन अंदर जालके फिरी कर लेंगे ये अपना अंदर जालके ये ग्ल Fried्य, जाएगा अभी जितना पाइप है नो उतना अपने को नीचे कटना है और जो खराब पाइप है उतना अपने को काटके निकाल देना है नीचे एक्सुली क्या हुआ है तीन फूट पाइप खराब हो गया है अभी 3 पूरा पाइप काट के यह तो पाइप अब आपना चार पूरा पाइप काट के निकलने का ही स्ब्सक्राइब अभी डाल ज़ road ता है आपने को पालेश पेपर लगेगा क्योंगी यो पुराना वाला पाइप है तो उसको गिष ना पुराने वाले पाइप को उसमें सीमेंट लगा हुआ और पेंट लगा हुआ तो उसको घिसके फिर अपने को साफ करके फिर लगाने का है अब यह गोनी में पुरा रख दिये जो जो अपना समान लगने वाला है आभी जाएंगे नीचे अल्ब एक लड़का यहां से रस्षी पटड़ेगा और एक पेर और आपना रस्षी पे रहेगा और नीचे यहां से जाएंगे अभी शरी दोलाने का भी जगha नहीं है लुकिन काम करने तो जाना ही पढ़ेगा अभी जगह इसमें केवल एक फूट है अंदर अंदर अगर वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक और चनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में तब ते के लिए जय हिंद वंदेवात्रम